दोस्तो आज हम जा रहे हैं सनावत वाले चेतर में तो मैं अभी फिलाल में पहुँच चुका हूँ मैंने ब्लोग बहुत लेट श्टार्ट किया अभी में पहुच चुका हूँ गाटी में दोस्तो आप देख सकते हो काफी 30 फिट के लगबग में आपर खुदाई हुई है 30 स से 40 फिट हो गई है दोस्तो खुदाई पहले हम लोग उपर से जाते थे साथ आपको हम उपर प्रेट्रल पम का भी दिख रहा होगा इस तरह आप देख सकते हो बहुत बड़े-बड़े दंफर चल रहे हैं और खुदाई बहुत केजी से चल रही है दोस्तों और यह काफी उची जगह थी दोस्तों पहले गाले में पुचड़ने में काफी दिक्कत होती थी और फोर लेन का काम चल रहा है तो तेर दोस्ते चल रहा है आप देख सकते हो इधर कितनी खुदाई शरी वह उपर देख आपको पंप का एक दिखेगा वहां उपर गाणिये जाती थी वह पर पंप भी था मगर अफसोब अब वह पंप जो है उनके मालिक को दूसरी जगह डालना पड़ेगा यह देखो दोस्तों मेरे बाजू में यहां पर दिखा रहा हूं यह वाली जो जगह है दोस्तों यह लगबल लगबल पचास से साट फिट की हुदाई हो चुकी यहां प बहुत ज्यादा नीचे लाया गया इसको दोस्तों मतलब अपने आख में बहुत अच्छा लगता है यहां प्याओ दोसे लगता है कि हुआ बहुत बढ़ी है मतलब पहले के दोर में भी रोड था है यहां पर इतनी उपर से गाडिये जाती थी तो व्यू दिखाने का मतलब सिर्फ इतना है दोस्तों लोग में कि आज हम लिख लेते गुमने के लिए तो मेरे का चलो दोस्तों को भी ए नजारे दिखा दे जहां पर देखो जार वही पर हम लोगों ने कहीं वर गाडी पार्क भी किये तो कम हो गया डाउनफोल यहां पर भी स्विट के आसपास होगा बहुत मतलब एक अपने आप में बहुत अच्छी बात है दोस्तों चलो तुम्हें आगे और कुछ बताऊंगा आपको कुछ नहीं नजारे हैं दोस्तों जहां आपको पोचना ता माम पोच चुके हैं और यह है वह जिसको चोड़ लग चुकी थी यह देखो जल गया था द दो यह जैस ने आये कर दिया है दोस्तों यह हमारे मामू का घर है और लंबा चोड़ा टी शेट डलावा है और जगा भी बहुत सारी चुटी भी हैं हाँ पर